हेलो दोस्तों, welcome to exampur. मैं विवेक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। गुड इवनिंग टू ऑल और गुड मॉर्निंग टू ऑल। और जल्दी से एक बार आप सभी लोग जुड़ जाइए, स्टार्ट करते हैं शानदार सी फिजिक्स की क्लास को। बच्चे कुछ दिन, मतलब कुछ दिन यानी कि दो दिन आपकी क्लास जो है प्रीमियर पे चलेगी, ठीक है। दो दिन क्लास आपकी रिकॉर्डेड फॉर्म में चलेंगी। तो इसमें मैंने दो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके कवर करा दे रहा है आज। जैसे कि आज मैं कराने वाला हूं Carnot Cycle, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और Carnot Cycle से आप भी अगर इस बार एग्जाम दिए हो तो आपको पता होगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। तो Carnot Cycle वैसे भी मैंने कराया नहीं था, तो ये जो स्पेशल वीडियोस जो है ना आज केवल और केवल Carnot Cycle पर है। और इस पर जो क्वेश्चंस भी बनते हैं बच्चे, वो एकदम कह सकते हो कि एक ही तरह के बनते हैं, मतलब ज्यादा उसमें चेंजिंग नहीं होगा, केवल डाटा चेंज होगा। मतलब कह सकते हो केवल उसमें जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगी वो केवल चेंज देगा, जो आपके Air Force के एग्जाम में, या फिर बात करोगे Navy के एग्जाम में, या फिर बात करोगे एनडीए के एग्जाम में, तो इनमें केवल और केवल क्या डाटा चेंज करेगा, ठीक है। तो आपको आज मैं पढ़ाने वाला हूं Carnot Cycle. Carnot Cycle से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हुए चलेंगे। और आज अगर आप ये पूरी क्लास लेते हो, आज ये पूरा क्लास अगर आप कवर कर रहे हो, तो Carnot Cycle से रिलेटेड, कार्नट चक्र से रिलेटेड कोई भी आपका जो है डाउट नहीं रहेगा, एक भी डाउट नहीं रहेगा। और आप लोग का जल्द ही फॉर्म भी आ रहा है और इक्कीस इक्कीस तक आपका फॉर्म भी आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि अब आपको लग जाना है पूरे अच्छे से। तो अब लग जाओ शानदार तरीके से और एक एक टॉपिक पर मेहनत करते चलो। जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना वो आपको कराते चलेंगे हम। और एमसीक्यू स्टार्ट ही है। अब अगले मंडे से जो आपका स्टार्ट हो रहा है, अगले मंडे से मैंने आपको बताया भी है, एक बार फिर से देख लो। अगले मंडे से आपकी जो फिजिक्स की क्लास होती है, मंडे से, यानी कि इस मंडे से आपको फिजिक्स की जो क्लास मिलती है वो उसमें कुछ बदलाव होंगे। कुछ बदलाव का मतलब ये है कि अब आपको बेहतर तैयारी कराया जाएगा एकदम शुरू से अंतिम तक। यहां पर आपका दो क्लास होता है, एक बाबू सुबह आपका नौ बजे होती है क्लास और एक आपका होती है रात में आठ बजे। ये दो टाइम पर आपकी फिजिक्स की क्लास होती है, ठीक है। इस पर आपका बैनर लगा होता है Air Force का, Air Force/Navy का, और इस पर बैनर लगा होता है एनडीए का। और ये दोनों क्लास जो है आपके Air Force/Navy और एनडीए के लिए है। ये दोनों क्लास Air Force/Navy और एनडीए के लिए है। तो आप लोग को अगर बता दूं तो सुबह जो नौ बजे क्लास होती है बच्चे, ये आपका होगा इलेवेंथ सेक्शन मंडे से। यहां पर आपको इलेवेंथ का स्टार्टिंग चैप्टर वन से मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। चैप्टर वन से, चैप्टर वन से इलेवेंथ का पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। और एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन पूरा कराऊंगा मैं, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन पूरा सीरीज ही चलेगा, सेम जैसा मैंने आपको सुपर थर्टी में कराया था, याद हो तो सुपर थर्टी सीरीज जो चली थी हमारी, जो कि अब तक की बेस्ट सीरीज है।
अब तक की जो बेस्ट सीरीज है सेम उसी पैटर्न पर मैं बच्चे इसमें कराने वाला हूं। सुपर थर्टी के एकदम पैटर्न पर आपका ये भी क्लास होने वाला है, तो आप लोग जो है जल्द से जल्द जुड़ जाइएगा, ठीक है। और एक बार सभी लोग क्लास को शेयर भी कर देना, ये नहीं कि मतलब लाइव रहेगा तो ही शेयर करोगे, एक बार अभी भी क्लास को शेयर कर दो, जो लोग लाइक नहीं किए हैं तुरंत लाइक कर दो, और जो अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। तो सुपर थर्टी के पैटर्न पर बच्चा बिल्कुल पूरा ये अब चलाने वाला हूं। इलेवेंथ सेक्शन का चैप्टर वन से स्टार्ट हो जाएगा इस मंडे से, और रात में आपका ट्वेल्थ से, जैसे कि उसका स्टार्ट कर भी दिया हूं मैं, चैप्टर वन से यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक से आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, ट्वेल्थ सेक्शन का। और ये मैंने लगभग लगभग कर भी दिया है, अगर देखोगे तो इलेक्ट्रोस्टैटिक की एक क्लास हो भी चुकी है, अभी आपका दो दिन क्लासेज उसमें रोकी गई हैं, फिर मंडे से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि दोनों एक साथ स्टार्ट हो जाएंगे। फिर मंडे से अगर हम करेंगे तो दोनों एक साथ स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप लोग रेडी हो जाइए शानदार तरीके से, और इस बार आपको इस बार कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं है। आप एक बार इन दोनों क्लासेस जुड़ो। अगर फिजिक्स में आपका इस बार बैक लगा है तो मैं आपका पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं कि अगली बार आपको सफलता जरूर मिलेगी और एक अच्छा नंबर आप जो है फिजिक्स में जरूर लाओगे, इसका मैं गारंटी लेता हूं। लेकिन हाँ, पढ़ना पड़ेगा, दोनों क्लासेस को आपको प्रॉपर लेना पड़ेगा। इसमें जो इंपॉर्टेंट आपके कॉन्सेप्ट होंगे उन कॉन्सेप्ट को बीच बीच में मैं पढ़ाऊंगा, कॉन्सेप्ट भी बीच बीच में कभी भी क्लासेस लगा दूंगा कॉन्सेप्ट की, लेकिन लगातार क्वेश्चंस मैं कराऊंगा, ठीक है। एमसीक्यू क्वेश्चंस जितने होते हैं NCERT based, NCERT based, NCERT based आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस कराऊंगा, ठीक है। एनसीईआरटी बेस्ड आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे और कॉन्सेप्ट बीच बीच में आपके क्लासेस होते रहेंगे। तो आप लोग जुड़ना मत भूलना। यहाँ के इस मंडे से आपके दो टाइम में फिजिक्स की क्लास सुबह नौ बजे और रात के आठ बजे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। आज के टॉपिक है बच्चा Carnot Cycle. क्या है आज का टॉपिक? आज का टॉपिक है Carnot Cycle. इसे हिंदी में हम कहते हैं कार्नो चक्र। तो जल्दी से एक बार जुड़ जाओ और क्लास को शेयर कर दो। Carnot Cycle से रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस पूछते हैं बच्चे, बहुत, मतलब कह सकते हो कि इस बार हर एक से आप या तो चार तारीख के या पांच या छह या सात कोई भी शिफ्ट में बैठे हो, कोई भी कोई भी डे में आपका पेपर हो, आपका कार्नट से एक क्वेश्चन आता ही आता था। या तो कार्नट से रिलेटेड उसके ग्राफ से पीवी डायग्राम से पूछ देता था, या फिर उसके आ, कह सकते हो इफिशियंसी से इफिशियंसी से न्यूमेरिकल पूछ देता था। तो मतलब लगभग लगभग कहीं ना कहीं एक एक क्वेश्चन आपका यहां से बनता ही था। तो आज का ये सेक्शन, आज सॉरी आज ये जो मैं कराने वाला हूं, इसका पूरा मतलब हंड्रेड परसेंट है कि यहां इस क्लास से आपका एक क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। आज ये जो क्लास हो रही है उससे एक क्वेश्चन आपके किसी भी ना किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं ना। तो आज सबसे पहले देखेंगे Carnot Cycle क्या है ये।
क्या है ये? तो आपके लिक, लिक, निकोलस लियोनार्ड सैंडी कार्नोट ने एक साइकिल दिया, ठीक है, और इस साइकिल को हम आइडियल साइकिल मानते हैं। क्या मानते हैं इसे? आइडियल साइकिल मानते हैं। क्या मानते हैं इसे? तो ये आपका एक आइडियल साइकिल भी हम इसे मानते हैं, आइडियल साइकिल, ठीक है, आइडियल साइकिल मानते हैं। Carnot Cycle जो है एक प्रकार का आइडियल साइकिल होता है। इसमें आपका जो है मतलब कहते कह सकते हो कि इस प्रकार का उन्होंने माना कि इस प्रकार का अगर इस प्रोसेस पर अगर इंजन बनती है तो उसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट होगी, ठीक है। अगर लेकिन ये क्या हुआ कि उन्होंने इस पर केवल साइकिल बताया जो कि फिजिकल कह सकते हो कि आइडियल है। आइडियल का मतलब यह है कि जो आपका प्रैक्टिकली हो नहीं सकता, आइडियल का मतलब ही यही होता है। आइडियल मतलब कोई आइडियल स्टूडेंट बता दो, होता है कोई नहीं। आइडियल होता ही है कंपेयर करने के लिए। कोई भी आइडियल गैस हुआ, आइडियल आपका कह सकते हो आइडियल फ्लूइड हुआ, ये सब क्या है, कंपेयर करने के लिए है। पॉसिबल है? नहीं है। कभी पॉसिबल है? नहीं है। आइडियली पॉसिबल नहीं है, है ना। तो आइडियल आपका जो भी होता है वो कंपेयर करने के लिए होता है। तो यहां पर जो ये साइकिल भी है वो आइडियल साइकिल है। इस साइकिल से कह सकते हो हम अदर साइकिल्स की इफिशियंसी की तुलना करते हैं, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं। तो यहां पर अगर देखोगे बच्चे तो Carnot Cycle किस प्रकार का साइकिल है? आइडियल साइकिल होता है। इसमें आपके निकोलस लेनार्ड सैंडी कार्नोट ने चार प्रोसेस के द्वारा कह सकते हो, चार प्रोसेस से थ्रू उन्होंने एक साइकिल दिखाया कि अगर इस साइकिल पर अगर कोई हीट इंजन वर्क करता है तो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, ठीक है। तो यहां पर कह सकते हो अत्याधिक दक्षता वाले उष्म इंजन का चक्र कार्नोट चक्र कहलाता है, ठीक है, क्योंकि सबसे अधिक इसकी एफिशिएंसी होती है। अब ये जो है कितने स्टेज में काम करता है, तो ये जो है फोर स्टेज में वर्क करता है। कितने स्टेज में? फोर स्टेज, यानी कि यानी कि चार स्टेप में यह कार्य करता है। फोर स्टेज में, कितने स्टेज में कार्य करता है बच्चे? तो यह चार स्टेज में कार्य करता है, फोर स्टेज में कह सकते हो ये काम करता है। कौन कौन से? तो यहां पर याद रखना कि सबसे पहला इसका स्टेज, यही पूछता है, यहां से क्वेश्चन बनता है कि आपका Carnot Cycle का पहला स्टेज क्या है, Carnot Cycle का पहला स्टेज क्या है। तो यहां पर याद रखना कि जो पहला स्टेज होता है बच्चा वो होता है आपका आइसोथर्मल, आइसोथर्मल एक्सपेंशन। पहला इसका स्टेज जो होता है वो क्या होता है? आइसोथर्मल, आइसोथर्मल एक्सपेंशन, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं बच्चे, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं? समतापीय प्रसार, समतापी प्रसार। इसे हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में इसे कहते हैं बच्चे समतापीय प्रसार। दूसरा इसका होता है बच्चा, दूसरा जो प्रोसेस होता है वो होता है आपका एडियाबैटिक एक्सपेंशन, दूसरा जो आपका होता है वो क्या होता है बच्चे? एडियाबेटिक एक्सपेंशन। दूसरा जो प्रोसेस होता है वो होता है आपका एडियाबेटिक एक्सपेंशन, जिसे हम कहते हैं रुद्धोष्म प्रसार। क्या कहते हैं इसे? रुद्धोष्म, रुद्धोष्म प्रसार। दूसरा जो होता है उसे क्या कहते हैं बच्चे? दूसरे प्रोसेस को हम कहते हैं एडियाबेटिक एक्सपेंशन। तीसरा जो प्रोसेस होता है बच्चे, तीसरा जो प्रोसेस होता है ये क्या होता है? Isothermal, isothermal compression, isothermal compression. जो आपका दूसरा, तीसरा प्रोसेस होता है वो होता है आपका आइसोथर्मल कंप्रेशन, यानी कि समतापीय, समतापीय संपीड़न, समतापीय संपीड़न, ठीक है। दूसरा जो, तीसरा जो आपका प्रोसेस होता है वो क्या होता है? समतापीय संपीड़न, ठीक है। और लास्ट जो प्रोसेस होती है, लास्ट जो स्टेज होता है वो कौन सा स्टेज होता है बच्चा? तो ये आपका होता है एडियाबेटिक, एडियाबेटिक कंप्रेशन, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं? रुद्धोष्म संपीड़न, रुद्धोष्म संपीड़न। ये आपके चार स्टेज होते हैं। तो याद रखना कि जो आपके Carnot Cycle में जो चार प्रोसेस होते हैं या फिर चार स्टेज होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? तो पहला होता है आइसोथर्मल एक्सपेंशन, दूसरा होता है एडियाबेटिक एक्सपेंशन, तीसरा होता है आइसोथर्मल कंप्रेशन और चौथा होता है आपका एडियाबेटिक कंप्रेशन। या अगर हिंदी में बात करें तो समतापीय प्रसार, रुद्धोष्म प्रसार, समतापीय संपीड़न और आपका रुद्धोष्म संपीड़न। अब इसमें बोल आपका पूछा जाता है, अगर इसको मैं थोड़ा सा ग्राफ पे दिखाऊं, ठीक है, थोड़ा सा इसको मैं अगर ग्राफ पे दिखाऊं, ग्राफ पे दिखाऊं बच्चे, तो ये आपका अगर किस डायग्राम पे बनता है, पीवी डायग्राम। अगर मैं इसे पीवी डायग्राम पे दिखाऊं तो कुछ ऐसा ग्राफ आपको मिलेगा। पहला अगर मैं बात करूं, पहला क्या था? Isothermal expansion. एक्सपेंशन का मतलब क्या है कि वॉल्यूम बढ़ेगा। एक्सपेंशन का मतलब क्या है कि वॉल्यूम बढ़ेगा, मतलब आयतन बढ़ेगा। तो यहां पर नीचे की तरफ एक आपका एक दो, यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर एक से दो प्रोसेस कौन सा होता है, एक से दो आपका प्रोसेस होता है समतापीय प्रसार, तो एक से दो आपका समतापीय प्रसार। दो से तीन होता है क्या आपका रुद्धोष्म प्रसार यानी कि एडियाबेटिक एक्सपेंशन। तीन से चार क्या होता है आपका, तीन से चार होता है आपका adiabatic compression, sorry isothermal compression यानी कि समतापीय संपीड़न। और चार से एक आपका क्या होता है, चार से एक होता है आपका, ये आपके तीन प्रोसेस, चार प्रोसेस होते हैं। चार से एक होता है आपका रुद्धोष्म संपीड़न यानी कि एडियाबेटिक कंप्रेशन। और आपको मैंने स्लोप के बारे में बताया था कि एडियाबेटिक का स्लोप क्या होता है, एडियाबेटिक का स्लोप क्या होता है, एडियाबेटिक का स्लोप सबसे अधिक होता है। मैंने बताया था कि एडियाबेटिक का स्लोप क्या होता है आपका, अधिक होता है। अगर बात करो किसके, आइसोथर्मल से, तो यहाँ पर जो दूसरा आपका, दूसरा जो आपका ग्राफ ड्रॉ होगा एडियाबेटिक कंप्रेशन के लिए, सॉरी एडियाबेटिक एक्सपेंशन के लिए यानी कि रुद्धोष्म प्रसार के लिए, प्रसार का मतलब ये वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो वॉल्यूम बढ़ रहा है लेकिन इसका स्लोप क्या होगा, ज्यादा होगा, तो इसका स्लोप कुछ ऐसा बनेगा, इसका स्लोप ज्यादा होगा, तो इसके लिए इसलिए वो थोड़ा सा ज्यादा उठा हुआ होगा, ठीक है। तो ये चीज। अब यहां से तीन से चार क्या था भाई, तीन से चार क्या था, area sorry isothermal compression. Compression का मतलब संपीड़न, संपीड़न का मतलब दबाना, दबाना का मतलब कि वॉल्यूम कम कर रहे हो, तो अगर वॉल्यूम कम होगा तो कौन सा बनेगा, तीन से चार आपका कौन सा हो जाएगा, तीन से चार आपका ये ग्राफ, क्लियर। एक से दो ये बना, दो से तीन ये बना, तीन से चार आपका ये, और चार से एक फिर आपका स्लोप ज्यादा, तो चार से एक ये, क्लियर। अब यहां से और क्वेश्चंस क्या बनेगा, ग्राफ तो मैंने दिखा दिया। अब यहां से ये भी बन सकता था कि स्लोप, स्लोप किसका अधिक, तो एडियाबेटिक का अधिक, ये तो आपका नॉर्मल हो गया। और क्या क्वेश्चन बनेगा, यहां पर पूछता है हीट सप्लाई, सॉरी हीट जो है हम इसमें एब्जॉर्ब कैसे करते हैं, मतलब हीट सप्लाई कब देते हैं, मतलब हीट इन कब होती है इस साइकिल में, उष्मा कब इसमें कह सकते हो कि उष्मा कब इसमें दिया जाता है, किस प्रोसेस में दिया जाता है। तो याद रखना कि जो हीट सप्लाई होती है वो होती है आपका एक से दो के बीच में, और ये होता है क्यू इन कह लो या फिर इसे कह सकते हो यहाँ पर आपका एक से दो के बीच में आपका हीट सप्लाई होता है, यानी कि जो आपका साइकिल है वो साइकिल आपका हीट एब्जॉर्ब करेगी, या फिर कह सकते हो उष्मा ग्रहण ग्रहित करेगी, लेगी, या फिर कह सकते हो कि आपका आ, कह सकते हो ग्रहण करेगा, ठीक है। अब यहां से देखोगे एक, एक से दो में क्या होता है भाई, तो एक से दो में आपका हीट एब्जॉर्ब होता है, हीट एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। अब यहां से दो से तीन में, दो से तीन में आपका यहां पर जो वर्क डन होगा वो क्या होता है, वर्क डन यहां पर पॉजिटिव होता है। तो यहां पर याद रखिएगा कि दो से तीन में आपका जो वर्क डन होता है ये आपका क्या होगा, वर्क डन पॉजिटिव होगा।
वर्क डन क्या होगा? वर्क डन बच्चे आपका पॉजिटिव होगा, वर्क डन पॉजिटिव होगा। तीन से चार में आपका क्या होगा? तो तीन से चार में आपका बच्चा हीट जो है रिलीज होता है, यानी कि हीट आउट। यहां से आपका देखोगे तो हीट क्या होता है? क्यू आउट। क्यू आउट का मतलब हीट रिलीज होता है, उष्मा निकलता है यहाँ, ठीक है। जैसे कैसे, अब इसको थोड़ा सा समझाऊंगा आपको, अगर किसी नॉर्मल इंजन से समझोगे तब थोड़ा सा समझा देता हूँ। जैसे नॉर्मल इंजन यानी कि आपका अगर ले लोगे आप आईसी इंजन, आईसी इंजन का मतलब जो आपके बाइक वगैरह में, कार वगैरह में इंजन लगता है, अगर वह इंजन मैं आपको समझाऊं, ठीक है, तो पहले में क्या होता है, पहले में आपका जो फ्यूल होता है, फ्यूल और एयर का, अगर पेट्रोल इंजन है तो फ्यूल और एयर का मिक्सचर जैसे आता है इंजन में, ठीक, आया। और दूसरे में क्या होता है कि दूसरे में आपका जो है ये फ्यूल बर्न होते हैं, मतलब ये कंप्रेशन होता है, फिर स्पार्क प्लग के द्वारा इग्निशन होता है, स्पार्क प्लग चिंगारी देता है, तो पूरा ये क्या होता है, इग्नाइट होता है, जलता है। तो दूसरे प्रोसेस में यहाँ पर उष्मा उत्पन्न होता है, तो इसको हम कहते हैं क्यू इन। और लास्ट, जैसे कि लास्ट में एग्जॉस्ट होता है, चार प्रोसेस में आपके आईसी इंजन वर्क करता है ना, फोर स्ट्रोक इंजन कह सकते हो उसे। तो लास्ट प्रोसेस में क्या होता है, लास्ट प्रोसेस में आपका जो एग्जॉस्ट गैसेस धुएं के रूप में उष्मा बाहर निकलता है। देखते हो ना कि आपका साइलेंसर गर्म होता है, यानी कि वहां से कुछ उष्मा बाहर निकल रही है। एकदम नॉर्मल वे में समझा रहा हूं, एकदम आपके कह सकते हो आपके भाषा में। तो वैसे ही सेम कोई भी इंजन होगा, अगर कुछ उष्मा आ रही है तो आपको संपूर्ण उष्मा को तो हम कार्य में बदल नहीं सकते। सेकंड आपका थर्मोडायनेमिक सेकंड लॉ पढ़े ही हो कि संपूर्ण उष्मा को हम कार्य में नहीं बदल सकते, तो जाहिर सी बात है कि कुछ उष्मा लिया, कार्य किया, बाहर उष्मा निकल गई। क्लियर? तो यहां पर याद रखना कि क्यू इन एक से दो प्रोसेस में होता है, यानी कि आइसोथर्मल एक्सपेंशन में आपका होता है, और आइसोथर्मल एक्सपेंशन में ही आप, आइसोथर्मल कंप्रेशन में आपका क्या होता है, क्यू आउट होता है, यानी कि उष्मा रिलीज होता है, हीट रिलीज होता है। तो इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर तीन से चार में क्या हो रहा है, तीन से चार में आपका हीट रिलीज्ड हो रहा है, हीट रिलीज्ड, हीट रिलीज्ड हो रहा है, उष्मा यहां से बाहर निकल रही है। और लास्ट अगर प्रोसेस में बोलूं एडियाबेटिक कंप्रेशन, यानी कि रुद्धोष्म संपीड़न, इसमें क्या होता है भाई, तो यहां पर जो वर्क डन हो रहा है वो अब निगेटिव हो रहा है, वर्क डन निगेटिव, ठीक है। अब work done negative, work done negative, clear. तो यहां पर आप चारों प्रोसेस में याद रखिएगा कि क्या क्या होता है। पहला प्रोसेस कौन सा होता है, तो आइसोथर्मल एक्सपेंशन होता है, उसमें क्या हो रहा है भाई, तो हीट एब्जॉर्ब हो रहा है। दूसरा प्रोसेस क्या है, एडियाबैटिक एक्सपेंशन यानी रुद्धोष्म प्रसार, उसमें क्या होता है, तो वर्क डन पॉजिटिव होता है। तीसरा आपका प्रोसेस क्या है, आइसोथर्मल कंप्रेशन, इसमें क्या होता है, तो आपका हीट रिलीज होता है, मतलब उसमें बाहर निकलती है। और आपका लास्ट प्रोसेस क्या है, लास्ट प्रोसेस है आपका एडियाबैटिक कंप्रेशन, यानी कि आपका इसमें क्या होता है, तो इसमें आपका वर्क डन निगेटिव होता है। तो ये आपके चार प्रोसेस हैं और ये चारों प्रोसेस मैंने आपको समझा दिए है, ठीक है। तो ये आपका ग्राफ है, एक बार एक बार इसे नोट डाउन कर लो फटाफट, एक बार इन चारों को नोट डाउन कर लीजिए, ये चारों प्रोसेस और ये क्या-क्या होते हैं, जल्दी से एक बार नोट डाउन कर लो फटाफट, एक बार नोट डाउन करो, एक बार नोट डाउन कर लो बच्चे, एक बार नोट डाउन करो चारों प्रोसेस और कौन क्या-क्या करता है। अभी इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी आपको देता हूं मैं। चलिए थोड़ा सा इधर आप लोग देख लो कि सभी प्रोसेस में होता क्या है, तो सभी सभी प्रोसेस में होता क्या है ये भी देख लो, इधर भी नोट डाउन कर लेना, ये सब इंपॉर्टेंट है बच्चे, ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लो फटाफट। और ये ग्राफ बना लीजिए, ग्राफ से भी क्वेश्चंस आ जाएंगे। चलिए चले, एक बार ये अगर ग्राफ बना रहे हो तो यहां पर लिख भी सकते हो कि ये एक से दो प्रोसेस क्या है भाई, तो एक से दो प्रोसेस है आइसोथर्मल एक्सपेंशन, इसमें छोटा सा लिख सकते हो। या फिर ये आपका दो से तीन क्या है, तो एडियाबेटिक प्रोसेस है, एडियाबेटिक एक्सपेंशन, ये लिख भी सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तीन से चार क्या है, तो यहाँ पर आइसोथर्मल कंप्रेशन है, और चार से पांच क्या है, तो एडियाबेटिक कंप्रेशन, ये सब लिख सकते हो आप, ठीक है। और इसका टीएस डायग्राम भी बनता है, एक टीएस डायग्राम भी बना देता हूं मैं। टीएस का मतलब अभी बता रहा हूं, टीएस डायग्राम, ये आपको शायद किसी बुक्स में भी नहीं मिलेगा और हो सकता है आप में से अधिकतर बच्चे पहली बार ये डायग्राम देख भी रहे होंगे। टी का मतलब क्या है? टी का मतलब टेम्परेचर, टी का मतलब टेम्परेचर, ठीक है। और ये एस क्या दिखाता है भाई? ये दिखाता है एंट्रोपी, एंट्रोपी, ठीक है। तो एस क्या दिखाता है? एंट्रोपी दिखाता है। अब यहाँ पर टेम्परेचर और इसमें देखोगे तो एडियाबेटिक कहो या फिर इसे हम क्या कहते हैं, एडियाबेटिक, या फिर इसे क्या कहो, इसे कहो आप आइसो एंट्रोपिक, आइसो एंट्रोपिक, ठीक है। यानी कि इसमें क्या होता है, इसमें आपका एडियाबेटिक प्रोसेस में आपका एंट्रोपी क्या होता है, कांस्टेंट होता है। एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है, एंट्रोपी कांस्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका जो हीट होता है वो क्या होता है, हीट ट्रांसफर ही जीरो है, मतलब ना उसमें अंदर से बाहर ना बाहर से अंदर। तो एंट्रोपी क्या होगा, एंट्रोपी यहाँ पर कांस्टेंट होगा। तो इस डायग्राम में पहला डायग्राम क्या था भाई, एक से दो, <coughs> एक से दो अगर देखोगे, एक से दो क्या था, टेम्परेचर कांस्टेंट था, तो एक से दो टेम्परेचर कांस्टेंट, दो से तीन एंट्रोपी कांस्टेंट था, दो से तीन देखो एंट्रोपी कांस्टेंट, तीन से चार टेम्परेचर कांस्टेंट था, मतलब आपका आइसोथर्मल था तो ये कांस्टेंट, और आपका चार से एक, तो ये आपका जो ग्राफ बनता है टीएस पे, तो इसको बना लीजिए। क्लियर है? अरे देख लो ना, यहाँ पर टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, यहाँ पर एंट्रोपी कांस्टेंट है, यहाँ पर टेम्परेचर कांस्टेंट है, और यहाँ पर एंट्रोपी कांस्टेंट है। सिंपल सा है ना। नोट डाउन कर लो जल्दी से फटाफट। आज थोड़ा अच्छा भी लग रहा, तुम लोग में से कोई थोड़ा सा ये भी सही होता है ना रिकॉर्डेड में कि जो पढ़ाना चाहो चुप मार के पढ़ा लो। अब ऐसे ये होता है कि सर क्लास कल की क्या हुई है सर, अब आप लोग कमेंट पढ़ नहीं पाऊँगा इसलिए कि ये प्रीमियम पे क्लास चलेगी। तो इसमें एक फ़ायदा मुझे आज लग रहा है पढ़ाते वक्त कि मैं केवल चीज़ें पढ़ाता जा रहा हूँ, जो मेरे मन में आ रहा है वो, मेरा ध्यान भटक नहीं रहा, मैं जो चीज़ें पढ़ाना चाह रहा हूँ इसलिए कुछ एक्स्ट्रा आपको दे भी दिया। अगर यही लाइव क्लास में मैं थोड़ा सा, लाइव क्लास में ये हो जाता है ना कि तुम में से कोई ऐसा बच्चा आता है कि सर आप इतने दिन से कहाँ थे, सर आप बहुत स्मार्ट दिख रहे हो, सर जैकेट शानदार है, जैकेट जैकेट तो आपका एकदम बेमिसाल है। अब मन में अंदर से खुशी होती है, अच्छा स्मार्ट दिख रहा हूँ मैं, है ना, अच्छा लग रहा।
मतलब होता है ना, आखिर ह्यूमन नेचर हमारा भी है। फिर कोई कहेगा sir repeat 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 repeat. मुझे ये नहीं लगता है कि अगर कोई टॉपिक को आप 10 मिनट में समझा रहे हो, एक टॉपिक को 10 मिनट में समझा रहे हो, ठीक, अब दोबारा रिपीट बोलने पर टीचर क्या करता है, फिर उसे अपना 2 मिनट में समझाता है दोबारा। अब जो टॉपिक मैंने 10 मिनट में समझाया वो तुम्हें ना आया, तो फिर 2 मिनट में दोबारा समझाऊँगा तो कैसे आएगा, नहीं आएगा। तो रिपीट नहीं करना चाहिए। आगे के लिए बता रहा हूँ, जब लाइव क्लासेज अभी 2 दिन के बाद जब लाइव क्लासेज हो तो तुम लोग परेशान ना करना फिर कि सर रिपीट रिपीट, है ना। बोलो, चलिए चले अब आते हैं इसके फॉर्मूले पे जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जहाँ से इस बार बहुत कमाल के क्वेश्चंस बन रहे थे, हाँ या ना, इफिशियंसी वाले फॉर्मूले से। यस और नो? यस। तो यहाँ पर इफिशियंसी अगर इसका देखोगे तो इसका फॉर्मूला होता है, अगर इस सॉरी इसका अगर इफिशियंसी वाला फॉर्मूला देख रहे हो तो इसका होता है one minus T two upon T one. और अगर मान लो ये फॉर्मूला आपको परसेंटेज, सॉरी इफिशियंसी अगर परसेंटेज में चाहिए, अभी ये क्या मिलेगा डिजिट में आपको मिलेगा कि आपका, अ, one point something point something आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर ये परसेंटेज में चाहिए तो इसको क्या करो, 100 से इंटू कर दो। क्या कर दो, 100 से, सॉरी 100 से इंटू कर दो। क्लियर? यहां पर टी टू क्या है भाई, यहां पर टी टू क्या है, यहां पर टी टू क्या है और टी वन क्या है, सोचो टी टू क्या है। यहां पर कह दो कि यह आपका temperature of the cold and cold body, या, या फिर इसे कहो और टेम्परेचर ऑफ सिंक, सिंक का तापमान। और ये क्या है, टी वन क्या है, temperature of the hot body. ये तो टेम्परेचर के फॉर्म में फॉर्मूले हो गए, ठीक है। ये किस फॉर्म में हो गए, तो ये आपके बच्चे हो गए टेम्परेचर के फॉर्म में। ये जो फॉर्मूला हो गया वो किस फॉर्म में हो गया, टेम्परेचर के फॉर्म में हो गया। अगर यह मुझे चाहिए किसके फॉर्म में, यह मुझे चाहिए अगर वर्क, अ, सॉरी हीट के फॉर्म में, अगर ये दिया हो कि इतना कैलोरी उष्मा, इतना कैलोरी उष्मा, मतलब उसमें अगर हीट के फॉर्म में दिया हो, उष्मा के रूप में दिया हो, तब कैसे करोगे? अगर उष्मा के फॉर्म में, उष्मा के रूप में दिया हो तो कैसे करोगे बताइए। अगर उष्मा के रूप में दिया हो तो यहां पर जो इफिशियंसी का फॉर्मूला हो जाता है, अगर देखोगे, अगर उष्मा के रूप में दे, ठीक है, तो ये तो आगे एक फॉर्मूला, इसको, इसको देख लो आगे, इसको आगे नोट डाउन करो, फिर मैं बता रहा हूं उष्मा के फॉर्म में, इसको आगे नोट डाउन करो।
इसको नोट डाउन करो, फिर देखते हैं उष्मा के फॉर्म में, उष्मा के रूप में, ठीक है। इसको नोट डाउन करो। चलें, देख लिए, लिख लिया, चलें चलें, चलो उष्मा के रूप में आप लिखो। जो उष्मा के रूप में आपका इफिशियंसी होता है वो क्या होता है, one minus, one minus, sorry, इसको थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा यहां पर देखोगे तो W upon Q one, W upon Q one ये आ जाएगा आपको पॉइंट में। अगर ये परसेंटेज में चाहिए तो क्या करोगे, हंड्रेड से इंटू कर दो। W का मतलब क्या है, Q one minus Q two. W का मतलब क्या है, Q one minus Q two upon में क्यू वन, हाँ या ना, और किससे इंटू कर दोगे, हंड्रेड से, तो परसेंटेज में आ जाएगा। क्लियर, हाँ या ना। अब यहां पर याद रखना, यहां पर याद रखना, यहां पर याद रखना कि जो आपका, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, अगर मैं एक बार मैं इसको डिवाइड करूं तो one minus Q two upon Q one भी लिख सकते हैं, ये सर नो, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, one minus Q two upon Q one भी लिख सकते हैं। अब यहां पर आपको बात याद रखना कि फॉर Carnot Cycle जो रेशियो होता है किसके बीच में, for Carnot Cycle, for Carnot Cycle, अगर Carnot Cycle के लिए देखोगे तो जो Q one upon Q two का जो रेशियो होता है वह T one upon T two के रेशियो के बराबर होता है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर क्यू वन क्या है, यहाँ पर क्यू वन क्या है भाई, तो क्यू वन है आपका हीट एब्जॉर्ब्ड, Q one क्या है? हीट एब्जॉर्ब्ड, यानी कि उष्मा जो ग्रहण किया है या ग्रहित किया है वो। और Q2 क्या है? Q2 आपका जो हीट दिया गया है, यानी कि हीट गिवन, जो उष्मा दिया गया है, दी गई उष्मा और ये ली गई उष्मा, ये दी गई उष्मा और ये ली गई उष्मा। तो ये आपका पूरा फॉर्मूला हो गया कार्नोट से। अब इसी पे बेस्ड आपके पूरे क्वेश्चंस होते हैं। तो एक बार पूरा फॉर्मूला देख लो दोबारा। पहला फॉर्मूला क्या है भाई? ये। दूसरा आपका फॉर्मूला क्या है भाई? ये। अगर वर्क दिया हो तो, तो फॉर्मूले पे फॉर्मूले देख लो एक बार, फॉर्मूले पे फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला ये, तीसरा फॉर्मूला, तीसरा फॉर्मूला कुछ ये, चौथा फॉर्मूला कुछ ये, है ना। तो पूरे फॉर्मूले पे फॉर्मूले हो रहे हैं, ठीक है। नोट डाउन कर लो इसे। ये आपका पहला, उसके बाद ये। क्लियर है? क्लियर है? बताइए, क्लियर है? तो नोट डाउन कर लो फटाफट। चलिए, और Carnot Cycle के लिए क्या होता है? Q one upon Q two का रेशियो जो है T one T two, T one upon T two के रेशियो के बराबर। क्लियर? तो ये था पूरा Carnot Cycle, और इसी पर बेस्ड आपके न्यूमेरिकल्स भी आते हैं और आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस भी आते हैं। तो अगर कार्नोट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस आए तो आप आसानी से कर सकते हो, अगर आप ये क्लास अच्छे से लिए हो तो। अब आपको आज क्या करना है, अभी जाके घर और इस पर बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आपसे हो पा रहे हैं, जाना बैठना एक बार और कार्नोट से रिलेटेड क्वेश्चंस निकालना, कार्नोट से रिलेटेड पूरे क्वेश्चन, और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपसे हो पा रहे हैं कर लेना। एक क्वेश्चन मैं आपको कह सकते हो कि आपको कराऊँगा भी नेक्स्ट, जब क्लासेस लाइव होंगी ना तब मैं आपको क्वेश्चंस कराऊँगा। एक आपका मतलब कार्नोट पे और एक नेक्स्ट जो लेक्चर में पढ़ाऊँगा, उन दोनों पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होंगे वो एक क्लास में मैं करा दूँगा आपको। जितने भी कार्नोट से क्वेश्चंस बनते हैं आपके थ्योरेटिकल, कॉन्सेप्चुअल, न्यूमेरिकल, जितने भी, ये सभी करा दिए जाएँगे।
तो ये था पूरा Carnot Cycle. पूरा Carnot Cycle के विषय में मैंने आपको पूरा डिटेल बता दिया है। तो चीज़ों को नोट्स बना लेना। एक Carnot Cycle के लिए आपका कह सकते हो Carnot Cycle एक टॉपिक जो है आपका पूरा तैयार हो गया, पूरा टॉपिक एक तैयार हो गया। तो नोट्स बना लो और इससे रिलेटेड आप क्वेश्चंस देख लो एक बार, बैठो एक बार इस नोट्स को लेकर और बैठो एक बार बुक के साथ, और जितने क्वेश्चंस कार्नोट से रिलेटेड है एक बार देखो। अगर नहीं हो रहे तो नोट्स में देखो कि कहीं वो आंसर है कि नहीं है। पक्का है कि वो आपको इन्हीं नोट्स में से, इन्हीं कह सकते हो कि जो मैंने चीज़ें लिखवाया है उसी में से मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग नोट डाउन कर लो फटाफट और शानदार तरीके से। आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आज की क्लास कैसी लगी और कार्नोट समझ में आया ना अच्छे से पूरा। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी और क्लास को आप लोगों ने शेयर जरूर करना है हर जगह, तो क्लास को शेयर भी कर दीजिए, लाइक कर देना और जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय Bharat, love you all, take care, keep smiling.